तो आज मैं बनाऊंगी Bengali special aam chingri, यानी झींगे को हमने आम में पकाया है। तो आप वीडियो पूरा ज़रूर देखना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले तो एक कढ़ाई में हम तेल को लेंगे तीन बड़े चम्मच जितना, और साथ में हम इसमें चार प्याज को अच्छे से चॉप कर लिया है वो डाल देंगे। प्याज को हमें ज़्यादा ठीक ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। अगर आपको प्याज फ्राई करना है तभी प्याज को हम पतली स्लाइस में कट करेंगे। हमें सिर्फ प्याज को गलाना है, फ्राई नहीं करना है, इसलिए हम प्याज की स्लाइस को थोड़ा ठीक ही रखेंगे। और उसके बाद हम एक आम को लेंगे और इसको हम अच्छे से धो लेंगे और इसकी भी हम स्लाइस कर लेंगे। वो भी अपने हिसाब से रख सकते हो, ज़्यादा पतले रखना चाहो तो पतले, ज़्यादा थिक रखना चाहो तो थिक। और इसके बाद दो हरी मिर्च को डाल देंगे। हरी मिर्च भी मैंने साबुत ही डाली है, आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे हमारे आम और हरी मिर्च भी पक जाए। और आप देख सकते हो हमारी प्याज ही गली है, इसको हमने फ्राई नहीं किया है। अब इसमें हम आधा चम्मच जितना अदरक लहसुन को मिलाएंगे, साथ में हम थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर को मिलाएंगे, आधा चम्मच जितना हम इसमें हल्दी पाउडर को मिलाएंगे। और उसके बाद इसमें हम नमक को डालेंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। और थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर भी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। चार से पाँच मिनट हमारे मसाले को हम अच्छे से पका लेंगे। हमारे झींगे आते हैं ना छोटे वाले, उसको मैंने ऐसे साफ़ कर लिया अच्छे से धोकर। और इसको इसमें थोड़ी सी हल्दी, धनिया जीरा पाउडर और नमक और लाल मिर्च पाउडर को ऐसे डालकर मैरिनेट किया है पंद्रह मिनट तक। अब इसको हम ऐसे डाल नहीं देना है, बस इसको हाथ से हमें ऐसे फैला देना है। हमारे झींगों को ऊपर ही रखना है, ऐसे मिक्स नहीं करना है, बस इसको ऐसे हम फैला देंगे अपने हाथों से। और इसमें हम कटे हुए हरे धनिया को डालेंगे। हरे धनिया हम अभी से ही डाल और इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, बीच में डालेंगे और थोड़ा सा साइड पे डालेंगे, क्योंकि हमारे इसको हमें फैलाना नहीं है, इसलिए यही पानी में हमारे झींगों को अच्छे से पकाएंगे। पहले तो हम इसको ढक देंगे और पाँच मिनट तक ढककर ही पकाएंगे। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हो बिल्कुल रेडी है। मसाला भी अच्छे से पक गया है और तेल भी अच्छे से छूटा हो गया है। आपको ये बात का ज़रूर ध्यान रखना है, इसको हमें ऐसे मिक्स नहीं करना है, बस ऐसे ही हल्के हाथ से इसको ऐसे पका लेना है। तो लीजिए तैयार है हमारी बंगाल की स्पेशल aam chingri. आपको मेरी वीडियो कैसी लगी सब्सक्राइब ज़रूर करना।